Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 5 की Hindi workbook chapter 4 nanha fankar. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक नन्हा फनकार चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, Workbook बनाते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित वाक्य किसने कहे और किससे कहे। तो देखिए किसने कहा था, कथन है इधर, और किसने कहा और किससे कहा। तो देखिए माशा अल्लाह ये घंटियाँ कितनी सुंदर हैं। तो ये किसने कहा था? बादशाह अकबर ने। और किससे कहा था? केशव से। और फिर है कि देखते नहीं मैं ही पत्थर को तराश रहा हूँ, किसने कहा? तो केशव ने। और किससे कहा? बादशाह अकबर से। इसके बाद बेवकूफ़ खड़ा हो, हजूर आला के सामने बैठने की जरूरत कैसे की तूने। तो ये किसने कहा था? पहरेदार ने। और किससे कहा? केशव से। उसके बाद है कि हाँ बेटा, बादशाह का आगरा बहुत सुंदर शहर है, पर सिकरी में नया शहर बनवाने का भी एक खास कारण है। तो किससे, किसने कहा था ये? पिता ने। और किससे? तो केशव से। इसके बाद है कि अच्छा अब समझा, इसीलिए बादशाह अकबर ने अपने बेटे का नाम सलीम रखा है। तो ये किसने कहा? केशव ने। और किससे कहा? पिता से। तो इसी तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो लड़के का क्या नाम था, उसकी क्या उम्र थी, वह क्या काम कर रहा था? तो लड़के का नाम केशव था, उसकी उम्र 10 साल था, वह नक्काशी का काम सीख रहा था। और आदमी का क्या नाम था, 13 साल की उम्र में उसने क्या काम किया था? तो क्या लिखेंगे कि आदमी का नाम बादशाह अकबर था, 13 साल की उम्र में उसने एक लड़ाई में हिस्सा लिया था। उसके बाद है केशव के माता-पिता पहले कहाँ रहते थे, वे आगरा किस लिए आए थे? तो केशव के माता-पिता गुजरात में रहते थे, वे आगरा काम के लिए आए थे। उसके बाद फिर देखिए कि बादशाह केशव से, बादशाह केशव से क्या सीखना चाहते थे? तो बादशाह केशव से नक्काशी करना सीखना चाहते थे। उसके बाद देखिए फिर क्या है कि बादशाह अकबर सिकरी में नया शहर क्यों बनवा रहे थे? तो क्यों बनवा रहे थे नया शहर? तो बादशाह अकबर ख्वाजा सलीम चिश्ती के सम्मान में सिकरी में नया शहर बनवा रहे थे। तो ये लिख देंगे। उसके बाद फिर देखिए निम्नलिखित शब्दों को उनके अर्थ से मिलाइए। तो देखिए इधर शब्द है और इधर अर्थ है, तो आपको मिलाना है।
उसके बाद यहाँ लिखना है आपको इस साइड में, ठीक है। तो देखिए क्या है आपका यहाँ पे उकेरना, उकेरना का क्या हो जाएगा? नक्काशी करना। तो यहाँ पे इससे मिला देंगे नक्काशी करना। तो यहाँ पे भी आपको लिखना है यहाँ उकेरना और यहाँ पे नक्काशी करना। और उसके बाद है नफीस, नफीस का क्या हो जाएगा? तो देखिए नफीस का हो जाएगा बढ़िया या सुंदर। तो यहाँ देखिए यहाँ पे नफीस का बढ़िया और सुंदर इसे मिला देंगे और इधर लिखेंगे नफीस का बढ़िया सुंदर। उसके बाद है यहाँ पे पुश्तैनी, तो पुश्तैनी का क्या हो जाएगा? तो देखिए पुश्तैनी का क्या होगा? कई पीढ़ियों से चले आना। तो इसे हम यहाँ से यहाँ मिला देंगे, कई पीढ़ियों से चले आना, ठीक है। यहाँ पे मिला दिए तो यहाँ पे हम इस साइड में लिख देंगे यहाँ पे पुश्तैनी और कई पीढ़ियों से चले आना। और उसके बाद फिर क्या है? तलखी। तो तलखी का क्या हो जाएगा? तलखी का हो जाएगा घबराहट। तो देखिए यहाँ तलखी को हम यहाँ मिला देंगे घबराहट से। तो ये वाला यहाँ मिला दिए, तो यहाँ पे इधर लिख देंगे तलखी और यहाँ पे घबराहट। उसके बाद है मुआयना, तो मुआयना का क्या हो जाएगा? जांच पड़ताल। तो यहाँ इसे मिला देंगे, तो मुआयना यहाँ पे जांच पड़ताल। उसके बाद है जुर्रत यानी कि साहस, तो यहाँ पे जुर्रत, यहाँ पे साहस। और उसके बाद है यहाँ पे बदहवासी, तो बदहवासी का क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे देखिए, तो देखिए इसका हो जाएगा कड़वापन या कटुता, ठीक है। तो इसे हम यहाँ पे मिला देंगे, यहाँ कड़वा, कड़वापना, कड़वापन और कटुता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसे हम यहाँ पे लिखेंगे बदहवासी, कड़वापन और कटुता। उसके बाद फिर क्या है? फनकार। तो फनकार मीन्स क्या हो गया? कलाकार। तो फनकार और इधर कलाकार। उसके बाद है सल्तनत, तो सल्तनत का क्या हो जाएगा? तो देखिए सल्तनत का हो जाएगा साम्राज्य। तो हम सल्तनत को यहाँ पे साम्राज्य से मिला देंगे, यहाँ पे है साम्राज्य, तो साम्राज्य से मिला देंगे। यहाँ देखिए लिख भी देंगे यहाँ सल्तनत और यहाँ पे साम्राज्य। उसके बाद है वयस्क, तो वयस्क मीन्स क्या हो गया? सयाना आदमी। तो इसे इससे मिलाएंगे, वयस्क और सयाना आदमी, ये हो जाएगा। और उसके बाद देखिए फिर क्या है कि निम्नलिखित मुहावरों का अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो देखिए यहाँ पे मुहावरा दिया गया है, उसको अपने वाक्य में प्रयोग करना है। तो देखिए जैसे कि माथा ठनकना, माथा ठनकना का क्या हो जाएगा, वाक्य क्या बनेगा, उसकी बात सुन के मेरा माथा ठनक गया। या आप और भी कोई बना सकते हैं वाक्य। उसके बाद फिर क्या है, उल्टे पांव लौट आना।
तो इसका क्या हो जाएगा? मनीष के घर में ताला था इसलिए उल्टे पांव लौट आया। इसके बाद धाक जमाना, तो धाक जमाना का क्या हो जाएगा कि वह मेरी वस्तु पर धाक जमाता है। धाक जमाना यानी कि हक जमाना। उसके बाद देखिए त्योरियाँ, त्योरियाँ चढ़ाना, तो त्योरियाँ चढ़ाना का क्या हो जाएगा? तो जब मैंने जब मैंने राजन को उसके बेटे की सच्चाई बताई तो उसकी त्योरियाँ चढ़ गई। उसके बाद देखिए धूम मचना, तो धूम मचना का वहाँ लोग धूम मचा रहे थे, ठीक है। तो इस तरह से इसे बना लेंगे। और उसके बाद है यहाँ पे कि किसे क्या कहते हैं, सहायता के लिए बॉक्स में दिए गए शब्द देखिए। तो यहाँ पे आपको लिखना है कि किसे क्या कहते हैं, तो यहाँ पे बॉक्स में भी दिया गया है, तो आप इससे चुन के आप लिख सकते हैं। तो देखिए जैसे कि कपड़े पर बेल बूटे बनाने वाला, उसे हम क्या कहेंगे? कसीदार। उसके बाद कागज़ पर चित्र बनाने वाला तो चित्रकार। उसके बाद है पत्थर पर बेल बूटे बनाने वाला तो संग तराश। उसके बाद धातु लकड़ी पर बेल बूटे बनाने वाला तो नक्काश। उसके बाद देखिए आकृति बनाने वाला तो इसे क्या कहेंगे? मूर्तिकार। रंग बिरंगे शीशे सलमा सितारे का काम करने वाला तो क्या कहेंगे उसे? मीनाकार। तो इस तरह से इसे लिखेंगे। और उसके बाद है फिर देखिए कि अध बनी शब्द दो शब्दों को जोड़ने से बना है, अध और जोड़ बनी। अध शब्द जोड़कर छह नए शब्द बनाइए। तो देखिए अध सजी, अधरात्रि, अधकटी, अधमड़ी, अधपकी, अध सुनी। तो इस तरह से अध शब्द से आपको जोड़ के आपको एक नया शब्द आपको बनाना है, ठीक है। तो इस तरह से आप बना लेंगे। और उसके बाद देखिए फिर है यहाँ पे कि नीचे विभिन्न प्रकार के औजारों को देखिए, इनके नाम लिखिए। तो यहाँ पे देखिए विभिन्न प्रकार के औजार हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि आपको देखना है यहाँ पे और समझना है कि कौन सा औजार है। तो ये देखिए इसे हम क्या कहेंगे? हथौड़ा। इसके बाद ये क्या है? खुरपी। और ये वाला रंदा। और फिर देखिए ये वाला क्या है? छेनी। और ये फरसा। और ये वाला करनी। उसके बाद ये वाला जो है कुल्हाड़ी। और ये आड़ी। और ये वाला जो है फावड़ा। तो इस तरह से औजारों का नाम लिखना है आपको, पहचानिए औजार, उसके बाद देखिए इस तरह से नाम लिखिएगा। और उसके बाद है यहाँ पे कि नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए। तो देखिए मैं दस साल का हूँ, दस, अच्छा तब तो काफ़ी बड़े हो, मैंने भी तेरह साल की उम्र में एक लड़ाई में हिस्सा लिया था। तो अब श्रम तथा रोजगार मंत्रालय भारत सरकार द्वारा दिए गए विज्ञापन को पढ़िए। तो यहाँ पे देखिए ये विज्ञापन है।
तो देखिए इसमें क्या है कि मेरा भविष्य सुधारो। तो बाल श्रम अधिनियम के अंतर्गत पंद्रह व्यवसायों व्यवसायों और संतावन प्रक्रियाओं में चौदह साल से कम के बच्चों को काम पर लगाने पर प्रतिबंध है। प्रक्रियाओं में चौदह साल से कम के बच्चों को काम पर लगाने पर प्रतिबंध है। इन निषिद्ध व्यवसायों प्रक्रियाओं में से कुछ हैं बीड़ी बनाना, घरेलू नौकर के रूप में काम, ढाबा, चाय दुकान, होटल में काम, भवन निर्माण तथा अन्य निर्माण कार्य, कालीन बुनना। उसके बाद फिर देखिए निषिद्ध क्षेत्र में किसी बच्चे को काम पर लगाने के लिए बीस हज़ार रुपये तक के जुर्माने तथा एक साल तक के कारावास का प्रावधान है। बाल श्रम के विरुद्ध प्रवर्तन अभियान योजना के तहत खतरनाक कामों से हटाए गए बच्चों को विशेष स्कूलों में भर्ती किया जाएगा, जहां उन्हें शिक्षा प्रदान की जाएगी। इसके अलावा व्यवसाय से पहले का हुनर, वजीफा, दोपहर का भोजन, स्वास्थ्य सुविधाएं आदि भी कम से कम तीन साल तक की अवधि के लिए प्रदान की जाएगी। तो बाल मजदूरों को बचाने और उनके पुनर्वास के लिए किसी भी प्रकार की सहायता के वास्ते कृपया राज्य श्रम विभाग या चाइल्ड हेल्थ लाइन एक हज़ार अंठानवे निःशुल्क या स्थानीय पुलिस से संपर्क करें। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे दिया गया है श्रम तथा रोजगार मंत्रालय, भारत सरकार। और ये जो है विस्तृत जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट देखिए, वेबसाइट ये है एच टी टी पी और ये जो है आपका वेबसाइट है। तो ये वाला जो है आपको यहाँ पे क्या करना है, इस विज्ञापन से आप क्या समझे, केवल चार पांच वाक्यों में लिखिए। तो ये विज्ञापन आपको पढ़ना है, अच्छे से समझना है और इस विज्ञापन से आप क्या समझे आपको उत्तर देना है। इसके बारे में आपको लिखना है कि बच्चे से किस तरह से जो है ना काम कराया जा रहा है छोटे बच्चों से। तो ये विज्ञापन जो है ना इसे आप बार बार पढ़िए और इसमें आप क्या समझे इसके बारे में चार पांच लाइन लिखिए। तो आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है nanha fankar. तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचते रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.